इस पिपीटी विच तो आनू साबनु दस्या जाएगा कि सिस्प्रेड़ शीट विच कि में काम करदें हां श्प्रेड़ शीट विच काम करन तो पहला सानू एह पता होना चाहिएदा है कि स्प्रेड़ शीट सिक्कन्द वुदेश की कि हन नम्बर एक हार एक विद्यार्थी Spreadsheet विच काम करन दी मुडली जानकारी हासा कार लवेगा नम्बर दो विद्यार्थी Spreadsheet दी पहचान अते Spreadsheet विच काम कर सकनगे नमबर तिन विद्यार्थी डेटा शीट्स बना सकनगे अते फॉर्मूला कोपी पेस्ट करन तो इलावा होर कामवी स्प्रेड़ शीट विचे कार सकनगे नमबर चार विद्यार्थी वर्कशीट्स, लेवल्स, सेल, कॉलम्स अते रोज दी स्मिख्या करन जोग हो जानगे स्प्रेड़ शीट्स विच असी रोज अते कोलम विच कम कर दे हां। स्प्रेड़ शीट्स दी वर्तों असी डेटा रिपोर्ट्स, कॉमा डेटा एनालाईज करन लेई या रिपोर्ट्स बनावन लेई कर दे हां। इसनू वर्कशीट्स भी किहा जानदा है। असी spread sheet बनाऊन लेई किस computer program दा उप्योग कर दे हाँ spread sheet बनाऊन लेई असी Microsoft Excel software दा उप्योग कर दे हाँ Microsoft Excel Microsoft Office दा एक पार्ट है spread sheet बिच असी की की काम कर सकते हाँ spread sheet बिच असी हिठां दित्ते के काम कर सकते हाँ number 1 spread sheet बिच असी students दा result maintain कर सकते हाँ number 2 spread sheet बिच असी किसे office दी inventory जा समान दा हिसाब गिताब रख सकते हाँ नमबर तिन, स्प्रेड़ शीट विच असी नमबरा नू एनालाईज कार सकते हाँ स्प्रेड़ शीट विच असी फोर्मूले लगा के कैलकुलेशन्स वगेरा कार सकते हाँ स्प्रेड़ शेट दे हिस्से स्प्रेड़ शीट दे चार हिस्से हो सकते हाँ इस स्लाइड विच तुहां नू सप्रेड़ शीट दा फर्स्ट व्यू दिखाया गया है जिवें कि तुसी साफ देख सकते हो एक वाइट बॉक्स नजर आ रहा है इस नू सेल किया जानदा है क्योंकि ए सिलेक्टड है इस टाइम ताँ इस नू अपां सेल कहने हा जदो भी तुसी स्प्रेड़ शीट विच एक डबे नू सिलेक्ट करदे हो ताँ उस नू सेल किया जानदा है इस तो अलावा तुही देख सकते हो एक साइड ते तानू नूमेरिक वैलियूस नजर आ रहे हैं ते एक साइड ते अलफा बैट्स नजर आ रहे हैं जिवे कि तुई देख सकते एक दो तेन नुमेरिक वैल्यूज ने, ABC अल्फा बेट्स ने, ए दोनों चीज़ां, सप्रेड शीट विच अलग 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 चीज़ां नू दर्शोंदियां हन, एक दो तेन रोज नू दर्शांदे हन, अथे, ABCD कोलम्ज नू दर्शांदे हन, तो नुमेरिक वैल्यूज नू दर्शांदियां हन, इस स्लाइड विच तुह नू दस्या गया है कि, सप्रेडड शीट विच जो अलफाबेटिक्स वैल्यूज न द leur्शांदियां हन, औह कॉलम्ज नू दर्शांदियां हन. इस slide विच active cell नो दर्शाया गया है जिमें कि तुसी देख सकते हो एक column नो select किता गया हुया है इह active cell है इस active cell इस कारके है क्योंकि इस नो select कारके अपन इस विच कोई भी काम कर सकते हैं असी इदे विच कोई भी value put कर सकते हैं ओ चाहे numeric होए चाहे alphabetic होए इस slide विच असी समझांगे कि spreadsheet विच असी की की काम कर सकते हैं number 1 label, number 2 value, number 3 formula, number 4 function इस slide विच तो अनू label बारे दस्या गया है के असी label नू कीवे इस्तमाल कर दे हां for example तुसी sheet विच देख सकते हो पहली slide विच चार columns नू लेके एक row बनाई गयी है जिस नू असी multiple cell label दा नाम दिता है ते fourth row विच तो इदेखोगे name, age and gender दा column बनाया गया है एनू असी single cell level कहांगे इस slide विच value नू explain किता गया है value alpha numeric detail हो सकती है जिस नू असी single या multiple cell विच अपडेट कर दे हां simple शब्दा विच असी कह सकते हां कि इस दे जरीए असी spread sheet विच किसे चीज वारे details नू अपडेट कर दे हां जिवें सानू किसे class दी information चाही दी होएगी थां असी class दे बच्चेया दे नाम, age, gender, father name और उन्ना दा address बना के एक sheet बना वांगे और जड़ी भी इन्ना विच detail देती गई होएगी और ना नू sell the values किहा जाएगा functions and formulas इस slide विच तो हां नू functions and formulas बारे दस्या जाएगा formula formula उसनू किहा जानदा है जिसते जरीए असी calculations कर दे हां नमबर दो functions functions is a built-in formula जिन्नू असी calculation दे लई use कर दे हां यह एक तरह दा shortcut हुंदा है जिसते जरीए असी calculations कर सक दे हां इस slide विच तो हां नू दस्या गया है कि functions और formula नू कि में इस्तमाद करना है इस slide विच addition formula नू यूज करके दस्या गया है नमबर एक कोई वी formula लगान तो पहले त्यान रखना है कि जिड़ा formula आपा यूज करना है वो हमेशा equal दे symbol दे नाल शुरू होएगा जिवे कि तुसी slide विच देख सकते हो answer विच उन्हान ने पहले equal दा symbol यूज किता हुया है नमबर दो जिस वी column विच तो अनू answer चाहिदा है उस cell विच ही तुसी formula नू लगाना है नमबर तिन सबतों पहले तुसी उस cell नू select करोगे जिस विच तुसी answer चाहिदे हो फोर एक्जेंपल जिवे कि slide विच दस्या गया है B4 is the targeted cell to get answer मतवल कि उन्हान ने चोथे नमबर दे cell नू answer लेंदे लिच select किता हुया है अगर तुसी चोथे नमबर दे कॉलम विच answer चांटे हो ता तुसी उस cell विच formula लगाना है इंज नहीं है कि मैं तो हमनू कह रहा हां कि तुसी चोथे नमबर विच cell विच तुसी formula लगाना है अगर तुसी चाहो ता तुसी पंजवे, शेवे, सत्वे, अठवे, दस्वे या किसे भी सेल विच फोर्मूला लगा के अपना आंसर ले सकते हो आंसर ओही आएगा जेडी वैल्यूस तुसी सेलेक्ट कीतिया होन गिया खोन असी वो सेल सेलेक्ट करना है जिसी विच सान नो आंसर चाहिदा है नमबर चार जम्यक्यों तुसी देख सकते हो असी B2 अटे B3 सेल दा आंसर चाहने है मतलब कि असी B2 अटे B3 नो एड़ करना चाहन दे है इस करके असी फार्मूला लगान जा रहे हैं पहले एक्वल तो फार्मूला शुरूएगा एक्वल उस तो बाद B2 फून अही पलस दा फार्मूला यूज़ करना है ता असी पलस दा न्शान यूज़ करांगे अगर तुसी multiply करना होएगा तो तुसी गुना दा निशान यूज़ करोगे अगर तुसी तक्सीम करना होएगा ते तक्सीम दा निशान यूज़ करोगे एथे असी पलस दा निशान यूज़ करांगे क्योंकि असी add करना है B2 पलस B3 हुण असी formula type कर दिता है equal b2 plus b3 हुण तुसी enter करोगे ता उस column विच तुआड़ा answer नजर आ जाएगा हुण असी enter कर दे हाँ ता साधे सामने 3 answer आ गया है इस slide विच तुआ नू दस्या गया है कि subtraction दा formula कि वे यूज़ करना है subtraction नू पंजाबी विच माइनस या कटाओ के हाँ जानदा है मतलब कि माइनस करना जिमें कि किसे value विच जो किसे value नू माइनस करना या कटाना इदे विच वी सेम दस्या गया है कि पहले असी equal use करना है कोई भी formula यूज़ करन तो पहला equal हमेशा आएगा नमबर दो वो सेल स्लेक्ट करो जिस विच तुसी अपना answer चानदे हो नमबर तिन हूँ असी यूँ सेल स्लेक्ट कर लेया है जिस विच असी answer चानने हाँ हूँ इदे विच असी subtraction दा symbol use करांगे सब्स्ट्रेक्शन दा symbol ता नूँ सार्या नूँ पता है माइनस नूँ सब्स्ट्रेक्शन किहा जानदा है इदे विच असी select कर लेया हूँ असी formula लिखांगे equal b2 minus b3 ठीक है हूँ असी formula दे दिता है equal b2 minus b3 हूँ असी enter प्रेस करांगे ता सब्सक्राइब आजाएगा तो मैं enter प्रेस करदा हाँ थे दस answer मेरे समने आ गया है इस slide विच सब्सक्राइब दिविजन दा formula यूज करन बारे दस्या गया है कि असी division दे formula लिखांगे किमे यूज करना है division मतलब divide करना या तकसीम करना तकसीम करन लिए असी slash symbol दा यूज कर दे हाँ जए दे विच वी formula हमेशा equal दे symbol दे नार शुरू होएगा नमबर दो तुसी यो cell select करना है जिस विच तुसी answer चांदे हो नमबर तिन for example असी B4 cell select किता है answer लेंदे लई होन असी B4 cell विच अपना formula टाइप करांगे तांकि असी अपना answer ले सकीए सब तो पहले equal दा निशान टाइप करांगे उस तो बाद B2 slash B3 होन असी formula लगा दिता है equal B2 slash B3 होन असी enter दा बटन प्रेस करांगे enter दा बटन प्रेस करके साड़े सामने result आ जाएगा दो जिमेंगी तुसी slide विच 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 देख सकते हो जदो equal to B2 slash B3 करके enter दबाया तां answer दो स्क्रीन ते आ गया है इस slide विच सानू दस्या गया है कि multiplication दा formula कि में use करना है number 1 कोई भी formula हमेशा equal symbol देना स्टार्ट हुएगा number 2 होन असी वो cell select करांगे जिस विच असी अपना answer चानने हाँ number 3 होन असी होन वो cell select कर लिया है जिस विच असी अपना answer चानने हाँ for example असी B4 cell select किता है answer लेंदे लें number 4 होन जिवेगी असी B4 cell select कर लिया है answer लेंदे लेंदे लें equal B2 multiply B3 होन असी formula type कर देता है equal B2 multiply B3 होन मैं enter press करांगा होन enter press कर दे ही मेरे सामने मेरी answer आ गया है V into 10 200 ठीके multiply करन दे लेंदे लेंदे multiply दा सिंबल यूज करांगे plus करन दे लेंदे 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 ल झाल झाल